आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज़ें हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो इस समय पर मैं अनअकैडमी पर हूँ, राइट। तो अनअकैडमी पर we have two kind of subscription. आप अगर GATE की तैयारी करना चाहते हैं तो GATE की तैयारी करने के लिए दो तरह के सब्सक्रिप्शंस हैं। पहला है प्लस सब्सक्रिप्शन, दूसरा है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। तो प्लस सब्सक्रिप्शन जो है इंडिया के बेस्ट टीचर्स के साथ से है, उन्होंने इसको बनाया गया है, राइट। इंडिया के बेस्ट टीचर्स हैं यहाँ पर। और उसी तरीके से आइकॉनिक में क्या है, जो भी चीज़ें प्लस सब्सक्रिप्शन पे है उसके साथ साथ आइकॉनिक में भी है, लेकिन आइकॉनिक में एक मेंटर जो है वो हमेशा आपके साथ रहेगा। जो मेंटर जो है वन ऑन वन डिस्कशन करेगा विद आपके साथ। अगर आपको कोई भी डाउट होगा, राइट, वो जो मेंटर है आपको सॉल्व करेंगे। उसके साथ साथ अगर आपको स्टडी मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी तो सभी मेंटर आपको सपोर्ट करेंगे। आप कुछ भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं अनअकैडमी पे। पहला है प्लस, दूसरा है आइकॉनिक। दोनों को लेने के लिए just use my coupon code which is Kaushik ten, क्योंकि kaushik10 से आपको जो भी ऑफर आता है, राइट, आप उसको ले सकते हैं। अदरवाइज टेन परसेंट ऑफ तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। कई बार क्या होता है, बहुत सारे ऑफर आते हैं जहाँ से आपको ट्वेंटी परसेंट भी ऑफ मिल जाता है। कई बार आपको you know कुछ एडिशनल टू या थ्री मंथ्स तक का सब्सक्रिप्शन आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है, तो आप कुछ भी ले सकते हैं। और इस समय पर अनअकैडमी की तरफ से सिर्फ कल तक, that is of fifteenth of February, सिर्फ कल तक आपके पास वहाँ से ट्वेंटी परसेंट ऑफ वहाँ पर ले सकते हैं। लेने का सबसे अच्छा तरीका ये है, आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाओ या फिर एंड्रॉयड ऐप से जाओ, और वहाँ पर जाने के बाद जब आप सब्सक्रिप्शन को बाय करेंगे उस समय पर मेरा जो कूपन कोड है उसको यूज़ करेंगे kaushik10, क्योंकि kaushik10 से आपको डायरेक्टली टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। बट because अगर सिर्फ कल तक अगर आप करेंगे, राइट, आज या फिर कल, सिर्फ इन दो दिनों में अगर आप करोगे तो वहाँ से आपको टेन नहीं बल्कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको मिल सकता है, ओके। और अनअकैडमी में बहुत सारे बैचेस आ चुके हैं, जैसे मैं भी इस समय पर अनअकैडमी पढ़ा रहा हूँ। अनअकैडमी पे मैं एल्गोरिथम सब्जेक्ट को कवर कर रहा हूँ। मेरा जो सब्जेक्ट है और जो, जो, अ, क्लासेस है वो almost you know ten thirty A M पर होती है। तो वहाँ पर बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे पहला बैच स्टार्ट हुआ है which is you know ये है, राइट, ये उन बच्चों के लिए है जो कि ड्रॉपर्स हैं और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की तैयारी कर रहे हैं, ओके। और यहाँ पर ये जो टाइमिंग, अगर आपको कॉल करना है, अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो can call on this number, और यहाँ से भी आप इसको ले सकते हैं, ओके। और इसकी जो, जो टाइमिंग रहेगी, तो टाइमिंग रहेगी at one thirty P M, right. आप इसको चेक कर सकते हैं टेन वन थर्टी पी एम। और इसको लेने के लिए just use a coupon code which is kaushik ten, K A U S H I K kaushik ten, क्योंकि यहाँ से आपको टेन या ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी आपको मिल सकता है। और सेकंड जो बैच यहाँ पर हुआ था this is ascent batch. तो असेंट बैच उन बच्चों के लिए है जो GATE 2023 की तैयारी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ओके। और ये जो आपके पास you know ascent batch है, राइट, वो आपके पास एफ बैच है, और जो टाइमिंग है हमारी वो you know seven thirty A M, you know seven thirty A M पर क्लास हमारी स्टार्ट होती है। और इसको लेने के लिए Right. Just use my coupon code Kaushik ten. तो यहाँ पर कूपन कोड है, यहाँ पर K A U S H I K Kaushik ten को आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इस नंबर से कॉल करके सारी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। यस, नेक्स्ट जो है हमारे पास which is you know evolve batch. तो इवॉल्व बैच है, this is for batch for 2023 के बच्चों के लिए है, राइट। तो इनकी जो क्लासेस है अगेन 7:30 ए एम पर होगा और ये ई बैच है, इसको लेने के लिए भी just use a coupon code Kaushik ten, K A U S H I K Kaushik ten. तो यहाँ से आपको 10% ऑफ मिलेगा। अगर आप इस ऑफर को भी यूज़ करेंगे तो यहाँ से 20% भी ऑफ मिलेगा, because कल तक आपको 20% आपको ऑफ मिल सकता है। तो just use, you can call on this number, okay. और अनअकैडमी पे हर संडे को एक एग्ज़ाम होता है और ये जो एग्ज़ाम होता है वो you know, uh, 60 minutes का एग्ज़ाम होता है, यानी कि एक घंटे का एग्ज़ाम होता है। और इस बार जो कॉम्बैट हो रहा है वो you know twenty of February में हो रहा है और जो टाइमिंग रहेगी that is going to be 11 A M. तो बेसिकली जब हमारा कॉम्बैट होता है तो ना कॉम्बैट में एक एग्ज़ाम होता है जहाँ से आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं। जो स्कॉलरशिप है ऑलमोस्ट you know 4 crore तक की आपको स्कॉलरशिप यहाँ से मिल सकती है, राइट। अगर वहाँ पे अगर आप इस बार कॉम्बैट में आप जाएंगे तो अगर आप you know, a, first या थर्ड रैंक तक अगर आप आएंगे तो वहाँ पर 100% स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है। अगर आप थर्ड और फोर्थ रैंक अगर आप जाते हैं तो वहाँ 75% आपको ऑफ मिल सकता है। अगर आप रैंक 11 और 50 की बात करेंगे तो यहाँ से 50% ऑफ आपको मिल सकता है। तो अनअकैडमी पे इस कॉम्बैट को आप ज़रूर दें कि यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा ऑफर्स आपको मिल सकते हैं, राइट। और एज you can see बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, राइट, जिसे रेजिस्टेंस, राइट, इवॉल्व बैच, बहुत सारे बैचेस यहाँ से ले सकते हैं। इसको लेने के लिए just use a coupon code Kaushik ten, तो कौशिक 10 से आपको 10% ऑफ या फिर 20% ऑफ भी आपको मिल सकता है, right. So now we are solving the 11th question. तो हम 11th question में पूछा गया है, राइट। तो इस पूरे फंक्शन को समझते हैं क्या बोलना चाहते हैं। They are asking which of the following statements is true for all positive functions f of n, right. कि अगर आपके पास कोई फंक्शन है और जो पॉजिटिव है, दोनों चीज वर्ड बहुत ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए कि ये पॉजिटिव फंक्शन क्या होना चाहिए। What do you mean by you know positive function, right. अब उसके बाद इन जितने भी ऑप्शंस दिए हैं तो देखते ही कुछ वर्ड आपको समझ आया होगा कि पहला जो है यहाँ पर वो थीटा के बारे में पूछा गया है, राइट। सेकंड जो है वो यहाँ पर लिटिल ओ के बारे में पूछा गया है, राइट। थर्ड जो है वो आपके पास बिग ओ के बारे में पूछा गया है और लास्ट में हम यहाँ पर ओमेगा के बारे में यहाँ पर पूछा गया। तो पहले पता होना चाहिए तीनों में डिफरेंस क्या है, राइट। अब थीटा क्या होता है कि जब आप बिग ओ और बिग ओमेगा अगर दोनों सेम चीज पर दोनों इक्वल है तब हम वहां पर थीटा को यूज करते हैं, राइट।
और जब मैं लिटिल ओ और बिग ओ में डिफरेंस क्या होता है, इन दोनों केस में सिर्फ यही डिफरेंस होता है कि जो लिटिल ओ है वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट है as compare to big O, right, वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, राइट। और जब बिग ओ आएगा तो उसकी वैल्यू जो है ऑलमोस्ट सेम हो सकती है। मैं स्टेप एग्जाम्पल के सामने मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आपके पास आएगा ओमेगा, राइट। तो यानी कि हम जब ओमेगा की बात करते हैं तो लोअर बाउंड के बारे में डिस्कस करते हैं, जब बिग ओ की बात करते हैं तो हम अपर बाउंड के बारे में डिस्कस करते हैं, राइट। तो पहली चीज़ तो आपको क्लियर होगा, इतना आपको समझ आया होगा, राइट। अब दूसरी चीज़ आपको पूछता है कि यहाँ पर ये एफ ऑफ एन स्क्वायर, उसके बाद हम लोग ब्रैकेट्स को यूज़ किया। पहला तो ये आपको समझ आना था ये क्या है, और उसके बाद यानी f of n whole square, right, इनका दोनों में डिफरेंस क्या है, क्योंकि छोटा सा अगर आपको पता होगा दोनों डिफरेंस क्या है तो आपकी चीज़ें समझना ना काफ़ी ईजी हो जाएगा, राइट। तो let me do one thing, I will give you some examples, मैं कुछ एग्जांपल से दूंगा तो आपको समझ आएगा कि वो दोनों डिफरेंस क्या है, वो क्या बोलना चाहता है, राइट। अब जैसे कि for example I have a function, तो फंक्शन है यहाँ पर एन स्क्वायर, ये एक फंक्शन है, राइट। तो समझने के लिए पहले आपको पता होना चाहिए एफ ऑफ एन क्या है, फंक्शन क्या है यहाँ पर, राइट। तो let me do one thing, मैं इसको कुछ ऐसा यूज कर लेते हैं, let me erase this one, ठीक है। तो मैं यहाँ से कुछ वैल्यू को यूज करते हैं। So let no let f of n, एक फंक्शन आपके पास है which is equal to log n, ये एक फंक्शन है जो मैंने यहाँ पर यूज किया है, राइट। अब अगर लॉग एन है तो अब अगर मैं निकालना चाहता हूँ which is f of n square, तो एन स्क्वायर क्या होगा, तो ये क्या होगा, इसकी मतलब इसका मतलब है जहां पर भी आपके पास एन है, एन को उसको अंदर स्क्वायर डाल दो आप, दैट्स it, right. मतलब कहने का मतलब क्या है, इसका मतलब है हम यहाँ निकालना चाहते हैं log of n square like this, okay. और इसको स्क्वायर की बात है तो इसका मतलब है, इसका मतलब हो जाएगा टू लॉग एन, तो टू लॉग एन ये निकालने मतलब ये पूछना चाहते हैं, right. In the same way अब अगर मैं पूछता हूँ f of n whole square in this way, ठीक है, तो यानी कि वो ये पूछना चाहता है कि आपके पास यहाँ पर लॉग एन है उसका कंप्लीट का स्क्वायर करेंगे, so which is basically equal to log of n multiplied by log of n. इन दोनों में आपको पता होना चाहिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है, छोटा छोटा डिफरेंस है, सिर्फ एक छोटा सा इस के वजह से ये क्वेश्चन जो है इसी के ऊपर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है, ये बहुत इंटरेस्टिंग टाइप का ये कॉन्सेप्ट है, राइट। अब इस पूरे कॉन्सेप्ट में उन्होंने ये पूछा गया है, पहले तो आपको पता होना चाहिए कि थीटा क्या है, लिटिल ओ क्या है, बिग ओ क्या है और बिग ओमेगा क्या है, इन चारों में डिफरेंस होना चाहिए। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर पॉलिनोमियल क्या है और यहाँ पर एक्सपोनेंशियल फंक्शंस क्या है, क्योंकि हमें पॉलिनोमियल फंक्शंस को यूज़ करना पड़ेगा और उसके साथ साथ हमें एक्सपोनेंशियल फंक्शंस के बारे में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको पता है तब आप इस क्वेश्चन को शायद आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। ये सभी चीज़ें पता होना चाहिए इस स्पेसिफिक क्वेश्चन के ऊपर, ये बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, राइट। अब मैं एक्सप्लेन मतलब समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। पहला मैं ऑप्शन नंबर ए को लेते हैं, right. This is option number A, ये यहाँ से लिखता हूँ because I don't have lot of space, काफ़ी स्पेस नहीं है, तो पहले मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहीं से ले लेते हैं, राइट। तो सबसे पहले मैं पॉलिनोमियल फंक्शंस के बारे में पूछा गया है, तो let me let us suppose कि मेरे पास एक पॉलिनोमियल मैं ले लेता हूँ, ठीक है। तो let us suppose कि मेरे पास एक फंक्शन एफ एन है और जिसकी वैल्यू है एन क्यूब, ठीक है, एन क्यूब है, ठीक है। अगर वो एन क्यूब है तो इसका मतलब है जब मैं n you know n square इसकी वैल्यू निकालते हैं तो इसकी वैल्यू यहाँ पर क्या होगी, पहले तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू है यहाँ पर, right, which is equal to, इसकी वैल्यू जो होगी that is equal to you know n square whole cube which is equal to n raise to power six. तो ये आपके पास n you know N six की वैल्यू यहाँ पर होगी, right. In the same way, in the same way जब मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि f of n you know whole square इसकी वैल्यू क्या होगी, so this is equal to n three raise to power whole square which is equal to n raise to power six, right. तो दोनों जो है, ये दोनों फंक्शन जो है ये दोनों बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम है, राइट। इतना आपको समझ आया, I hope इतना क्लियर होगा, राइट। अब उसके बाद उन्होंने पूछा गया है कि हमारे पास एक्सपोनेंशियल फंक्शंस क्या है, एक्सपोनेंशियल फंक्शंस क्या हो सकते हैं, ठीक है। जैसे टू रेज पावर एन है, ऐसा भी कुछ वैल्यूज है जो मैं यहाँ से ले सकता हूँ, करेक्ट। तो यानी कि जब मैं एक्सपोनेंशियल की बात लेता हूँ, let us suppose I can take a function, so I can say function, और फंक्शन की जो वैल्यू है that is e raised power n, e raised power n, because exponential है। अब ई की वैल्यू कितनी होती है, you know ई की वैल्यू जो होती है two point seven, two point seven इसकी वैल्यू होती है, राइट। लेकिन अगर मैं इसके अंदर से इस फंक्शन के मैं निकालना चाहता हूँ what is the value of n square in this way, ठीक है, तो इसका मतलब है जो वैल्यू हम निकालना चाहते हैं that is e n square in this way, right, जहां पर एन की होगी सिर्फ उसकी पावर होगी, ठीक है, राइट। लेकिन अगर मैं ये निकालना चाहता हूं, if I want to ask what is f of you know n whole square, इसका मतलब है हम ये निकालना चाहते हैं e raised power you know n इसका कंप्लीट स्क्वायर, और ये जो स्क्वायर होगी ये हो जाएगा e raised power two n. तो ये और ये, ये दोनों जो है डिफरेंट है, they are not same, ये दोनों अलग अलग कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इतना आपको समझ आया, ठीक है। अब अगर पूछा गया, अब वो पूछना चाहता है, इस पूरे क्वेश्चन में वो पूछना चाहते हैं पहला ऑप्शन में कि let the function, जो फंक्शन यहाँ पर गिवन है n square is equal to theta of n square when the function is polynomial, ठीक है। तो यहाँ पर जो पूछा गया है वो यहाँ पर पॉलिनोमियल के बारे में पूछा गया है।
ठीक है। एंड यू कैन सी जब हम पॉलिनोमियल को यूज़ करते हैं तो this is absolutely fine, right, क्योंकि इसके अंदर ये थीटा है, या है चाहे उसका ओमेगा लो या फिर जब भी पॉलिनोमियल फंक्शंस हैं यहाँ पर, राइट, तो उस केस में चाहे आप बिग ओ लो या ओमेगा लो, दोनों सेम है, राइट। तो ये जो है ये बिल्कुल सही है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। लेकिन जब मैं सेकंड ऑप्शन बी ऑप्शन की बात करता हूँ तो यहाँ पर इन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि हम ये पॉलिनोमियल के बारे में बात कर रहे हैं या फिर हम एक्सपोनेंशियल के बारे में बात कर रहे हैं, इन्होंने कुछ मेंशन नहीं किया गया, right. Specifically you can see they are not talking about what kind of function, function polynomial है या एक्सपोनेंशियल है, दोनों में मेंशन नहीं किया गया क्योंकि दोनों में ऑप्शंस है, दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, राइट। आप क्लियरली देख सकते हो कि एक्सपोनेंशियल जो फंक्शंस हैं उनकी वैल्यूज अलग अलग है, क्योंकि इसकी वैल्यूज कितनी है, राइट, ये वैल्यू कितनी है, e raised power n whole square, I mean ये, right, in the same way, और सेकंड वैल्यू है e raised power two n. इन दोनों में देखोगे ये दोनों जो वैल्यूज हैं these are very very different, दोनों वैल्यूज जो है दो अलग अलग हैं, राइट। तो इसी वजह से आपको दोनों का आप तो ये नहीं पता कि वो पॉलिनोमियल है या एक्सपोनेंशियल है, पहली बात तो ये आपको नहीं पता। दूसरा पता है कि यहाँ पर no middle no little no this is talk about little omega, right, I mean little O के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, और जब मैं लिटिल ओ की बात करता हूँ वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, इट इज़ मोर स्ट्रिक्ट, वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, राइट। अगर फंक्शन अगर आपके पास c dot you know n square है तो आपके पास वैल्यू जो है इसे बड़ी होनी चाहिए, ओके। तो पहली बात तो ये समझ होना चाहिए। तो इसी वजह से ये बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि ना तो मेंशन किया पॉलिनोमियल है और एक्सपोनेंशियल है, इसके बारे में नहीं किया गया। और जब मैं थर्ड की बात करता हूँ सी में, राइट, और सी में बिकॉज एक्सपोनेंशियल फंक्शंस की जो वैल्यूज़ है वो अलग अलग होती है, राइट, और यहाँ पर इसकी जो वैल्यू है और इसकी वैल्यूज दोनों अलग अलग है, ठीक है। ये पूरा डायरेक्टली एग्जांपल मैंने आपको बताया है कि दोनों अलग अलग है, इसी वजह से सी जो है वो यहाँ पर गलत है, राइट। एक्सपोनेंशियल का पता होना चाहिए तो आप इसको बता पाओगे। इन द सेम वे जो लास्ट ऑप्शन है which is D, right, D में उन्होंने पूछा गया है कि हमारे पास ओमेगा, तो यहाँ पर ओमेगा के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर वो ओमेगा है तो हमें उसके केस में इसकी वैल्यूज पता होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि कहना मतलब है कि ओमेगा है तो ओमेगा में जो फंक्शंस है इसकी क्या वैल्यूज हैं वो आपको पता होनी चाहिए। और यहाँ पर भी इन्होंने ये नहीं बताया कि एक्सपोनेंशियल है या पॉलिनोमियल है, इसके बारे में कोई भी वर्ड यहाँ पर यूज़ नहीं किया गया है, राइट। जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ एक्सपोनेंशियल है, राइट, एक्सपोनेंशियल की जो वैल्यूज़ है, राइट, तो कैन अंडरस्टैंड की वैल्यू कौन सी बड़ी है, right, in the same way, और राइट इन दोनों से वर्ड यहाँ पर वर्ड है, इसी वजह से I think you understand properly, मेरी बात को आप समझ पा रहे हो, ठीक है, क्यों इस केस में भी यू नो एक्सपोनेंशियल, ठीक है, और यहाँ पर यू नो पॉलिनोमियल किसकी बात कर रहे हैं वो हमें नहीं पता, ठीक है। अब बिकॉज नहीं पता तो ये फंक्शन के ऊपर डिपेंडेंट है, यहाँ पर भी ओमेगा भी फंक्शन इस फंक्शन के ऊपर डिपेंडेंट है कि उसकी वैल्यूज ओमेगा होगी या उससे बड़ी होगी, वो डिपेंडेंट है उसके ऊपर भी, राइट। तो इसी वजह से A is the correct answer. तो I hope you understand this, okay.
Okay, so let us see the next question. अब ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके पास एक फाइनाइट ऑटोमेटा गिवन है। So we have, you know, you can see finite automata, और उसके लिए ना एक्सप्रेशन हमें बताना है, राइट। अब इसको सॉल्व का तरीका क्या है, आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हो, या तो इन सभी ऑप्शंस से आप चेक कर सकते हो क्या वो यहाँ पर काम करता है या नहीं करता, या फिर इसका एक और तरीका है कि आप यहाँ से एक्सप्रेशन आप निकालो। अब उसका सबसे अच्छा तरीका है कि आप यहाँ पर आर्डेंस थ्योरम को यूज़ कर सकते हो, आर्डेंस थ्योरम, या फिर इसको थोड़ा एक और तरीका है जो मैं आपको बताऊंगा, जिससे एक्सप्रेशन के बेसिस पे जो मैं आपको बताऊंगा किसी भी तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, इट्स अप टू यू, ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है, राइट। तो अब मैं सबसे पहले इसको आर्डेंस थ्योरम का एक बेसिस है, उसके बेसिस में आपको बताऊंगा कि इसकी वैल्यूज आप कैसे निकाल सकते हो, राइट। तो what I can do is, मैं इन फंक्शंस को कुछ, मैं इनको वैल्यूज दूंगा, ठीक है। Maybe I can use a value A, इसको मैं निकालूंगा बी और इसको निकालूंगा मैं सी, राइट। तीनों आपके पास कुछ वैल्यूज ले लिए, this is A, this is B and this is C, okay. तो यानी कि इसके बेसिस पर मैं ए की कुछ वैल्यूज को यहाँ पर निकाल सकता हूँ, राइट। जो ए है इसके लिए हम एक्सप्रेशन को हम निकाल सकते हैं, तो इसकी वैल्यूज कितनी रहेगी, आप कैसे आएंगे, आइदर आप ए पर जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर बी, because यहाँ पर लूप है ना, so that is B square, I mean I mean to say मतलब बी स्टार, और ये आपके पास आएगा बी। मतलब कहने का मतलब क्या है, what do मैं, मैं क्या कहने का चाहता हूँ, इसका मतलब क्या है कि it is A, you know, B star as well as this is B, correct. In the same way because ये पैरेलली है तो प्लस यहाँ से जो वैल्यूज आप निकल सकते हो that is you know B and then you have A star and this is you know A, ठीक है। तो ये आप इसको निकाल सकते हो, this is presenting C, right. तो ये पहले हमने यहाँ पर गया, राइट, यहाँ से आपके पास you can have loop, loop के लिए हमें ए स्टार यूज़ किया और उसी तरीके से यहाँ से अगर वापस यहाँ पर ए पर आ रहे हैं तो उसके लिए हमने ए को यूज़ किया, राइट। ये है पहली एक्सप्रेशन आप इसके लिए निकाल सकते हो, correct. In the same way जब आपके पास बी है, राइट, तो बी के लिए भी आप एक एक्सप्रेशन यहाँ से निकाल सकते हो, राइट। तो जैसे कि अगर मैं बी के लिए यहाँ पर एक्सप्रेशन निकालना चाहता हूँ तो वो क्या होगा, ठीक है, so which is going to be you know that is A, और इसके अंदर आपके पास कैसे आप आओगे, यहाँ पर आने का एक ही तरीका है, यहाँ से आप ए, you know ए से आप से निकलोगे, ठीक है, कहने का मतलब है यहाँ से आप पहुँचोगे A B and this is B star, आप इसको यहाँ से पहुँच सकते हो, right. In the same way जब मैं सी के निकालना चाहता हूँ तो इसका तरीका क्या है, बिकॉज ऑफ दिस आप यहाँ से इसको जा सकते हो, यानी कि A which is B and this is A star, ठीक है, ये चीज़ आपको पता हो गया। तो हमने बी की एक्सप्रेशन निकाल ली और यहाँ से सी की एक्सप्रेशन निकाल दी, राइट। अब ये अगर आ गया तो अब मैं इन दोनों, बिकॉज ये भी आपके पास एक फाइनल स्टेट है, ये भी फाइनल स्टेट है, यानी कि मैं निकाल सकता हूँ B plus C which is equal to you know A plus A B star you know plus A B A star, right. I mean this is A B star and this is B A star, ये आपके पास है।
अब यहाँ से what you can do is इन दोनों से आप ए को कॉमन ले सकते हो। तो यहाँ से आएगा आपके पास A and this is A B star and plus B A star in this way. अब ये जो एक्सप्रेशन है इसको हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे तो आपके पास ये आएगा which is A B star B plus B A star A और उसके बाहर आपके पास आएगा A B star plus B A star in this way, ठीक है। अब इसके बेसिस पे आप चेक कर सकते हो क्या कोई ऑप्शन जो है वो यहाँ से मैच कर रहा है। तो we can see this is you know B A star A, तो जो हमारे पास कुछ इधर भी अवेलेबल है वो यहाँ पर भी अवेलेबल है, I think yes. And this ये चीज़ यहाँ पर अभी करेक्ट मैच नहीं हो रहा, बट पहले इन दो ऑप्शन से हम लोग चेक करते हैं। इन द सेम वे आपके पास ये एक्सप्रेशन है A B star B, right, तो ये जो है वो आपके पास यहाँ पर भी आ रहा है और वो यहाँ से भी आ रहा है, ठीक है, इतना तो समझ आया। उसके बाद ये आपके पास है ए बी स्टार, राइट, जो यहाँ पर अवेलेबल है और ये यहाँ पर अवेलेबल है, सो ऑब्वियसली डी जो है वो आपका सही आंसर है, सी जो है वो आपका सही आंसर नहीं होगा, राइट। तो एज I told you इसका सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है आप यहाँ पर आर्टेंस थ्योरम को आप पढ़ो, right, what is Artin's theorem, और उसके बेसिस पर आप इसको सॉल्व कर सकते हो, राइट। तो I hope you understand this very good question, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जो यहाँ पर पूछा गया है। Okay, so now let us see the next question, right. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, they asking which the following state statement is true, कौन सी जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर ट्रू है। तो पहला पूछा गया है the L A R R L A L R parsers of grammar G can not have reduce reduce conflict, right. ये आपको पता है it is the kind of property, right. तो यहाँ से the correct answer will be D, D यहाँ पर एक आंसर होगा, डी यहाँ से बिल्कुल सही, सही आंसर होगा। Okay, okay, so now let us see the next one. तो नेक्स्ट को हम लोग यहाँ से सॉल्व करते हैं। सो अगेन यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है this is also some kind of property, तो ये भी एक प्रॉपर्टी है because in a relational, relational data model which of the following statement is true, कौन सी जो है ट्रू है। पहला option number A, relation with only two attributes is always B C F, B C N F, right. तो अब सभी जो ऑप्शन है आपको यहाँ से चेक करना है एंड आप चेक करोगे तो you can see the correct answer here is A, A आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, right. So I hope you understand this, आपको ये समझ में आया होगा, करेक्ट। अब, अब ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, this question is also a very easy question, काफ़ी आसान क्वेश्चन था ये, ठीक है। तो इसके अंदर पूछा गया है consider the following problem for reversing the singly link list to take the given example. आपके पास एक यहाँ पर एक आपके पास you know singly link list है, गिवन है, ऑब्वियसली not a problem, और अब हमें उसका रिवर्स करना है, राइट, हमें इसको रिवर्स कन्वर्ट करना चाहता है, राइट, यानी कि ये सभी जो है वो यहाँ पर इस जगह पर ये सब उल्टा हो जाएगा इस तरीके से, राइट। और फिर पूछा गया है कि इसको करने के लिए आपका कितना स्पेस लगेगा, what is the space जो है वो यहाँ से लगेगा। मतलब they are asking if the following statement is true, कौन सी स्टेटमेंट जो ट्रू है about the time complexity, sorry they are asking about time complexity. उन्हें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में पूछा गया है और पूछा गया है कि इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास ऑर्डर ऑफ वन जो है वो स्पेस बनेगी, कैसे करेंगे, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है। आपको करना ये है कि इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी, राइट। आपको यूज़ करना पड़ेगा what is current, right, what is previous and then is future, right. Future के लिए आप एक चीज़ें यूज़ कर सकते हो, right. So what you can do is, right, पहली जो सबसे पहली जो आपके पास ये नोड uh, है, इस नोड को कहीं पर सेव कर लो, यानी you can say जो इसका हेड है, हेड को आप सेव कर लो, राइट, कहीं पर सेव कर लिया आपने, राइट। अब आपको करना ये है कि आपको प्रीवियस यहाँ पर लेकर जाना है, this is next आपको करना है, और यहाँ पर करंट को आपको, you know this is previous और this is previous and इसको हमें यूज़ करना है करंट एंड उसके बाद हमें नेक्स्ट। अब करना ये है कि इन तीनों की हेल्प से हम इनकी जो you know ये जो इनका एड्रेस है हम इसको चेंज करेंगे, क्योंकि नेक्स्ट से हमें पता चलेगा कि अगली नोड कौन सी होगी, और करंट और प्रीवियस की वजह से हम इसको कन्वर्ट कर देंगे, इनको उल्टा you know reserve कर, मतलब ना हम इसको रिवर्स कर देंगे, राइट। अब फिर दोबारा से अब क्या होगा, उसके बाद दोबारा से next time what you can do is, तो हम इन सब वैल्यूज़ को आगे बढ़ाएंगे, इनकी वैल्यूज़ को आगे, because next की वजह से हम निकालेंगे, यहाँ से निकाल देंगे करंट जो है वो यहाँ से होगा, सबसे पहले करंट को आगे बढ़ाएंगे, उसके बाद जो नेक्स्ट है उसकी वैल्यू को यहाँ पर डाल देंगे, राइट। और because जो, जो पहले करंट की वैल्यूज आपके पास ऑलरेडी थी, हम प्रीवियस को यहाँ पर निकाल देंगे, यानी कि बेसिकली हम एक स्टेंसिल होता है, राइट, ये राइट, आपको करना ये है, पहले हम इनके निकालो, फिर इनकी वैल्यू को आगे बढ़ो, फिर आगे बढ़ो, फिर आगे बढ़ो, इस तरीके से, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि अब दोबारा से आप इसको सेम प्रोसेस को करना है, हम इसको उल्टा करेंगे, राइट, और जैसे ही इसको रिवर्स करेंगे, रिवर्स करते ही हमें सबसे पहले प्रीवियस को आगे बढ़ाना है, प्रीवियस आपके पास यहाँ जाएगा, राइट, फिर जो करंट है करंट को यहाँ पर लेकर जाओ, राइट, करंट को, और फिर उसके बाद नेक्स्ट को हम आगे लेकर जाएंगे, राइट, नेक्स्ट, और दोबारा से हम इसकी वैल्यू को रिवर्स करेंगे, राइट। बहुत अच्छा प्रोसेस है, बहुत ईजी प्रोसेस है, अगर नहीं समझ आया तो थोड़ा स्टेप बाय स्टेप इसको समझाता हूँ, राइट। तो बेसिकली हमें करना ये है कि ये जो है ये पहली नोड है ए, ओके, वहाँ से आपके पास आ रहा है बी, वहाँ से आ रहा है सी, और यहाँ से आ रहा है आपके पास डी। I hope छोटे से एग्जाम्पल से आपको समझ आ जाएगा, राइट। अब सॉरी, तो करना ये है इसके अंदर सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगा what is previous, फिर लेगा हमारे पास करंट, ओके, और फिर होगा हमारे पास नेक्स्ट। हमें इन तीन वैल्यूज़ को लिया, ठीक है। अब जब तीनों के वैल्यूज हमने निकाल दिया, उसके बाद हमें इसको रिवर्स कर दो, इसको रिवर्स कर दो, हमने रिवर्स कर दिया। रिवर्स करने के बाद जो करंट की वैल्यू है, राइट, उसको प्रीवियस के अंदर डाल दो, यानी कि प्रीवियस जो है वो यहाँ पर लेके आओ। प्रीवियस कहाँ से पता चलेगा, करंट की वैल्यू से, और जो करंट की वैल्यू है उसको नेक्स्ट कर हम लेकर जाएंगे, और नेक्स्ट की जगह से हम इसके अंदर इसको नेक्स्ट को हम यहाँ पर लेकर जाएंगे। अगेन दोबारा से सेम प्रोसेस को लो, हम इसको दोबारा से रिवर्स कर दीजिए, राइट। तो इस तरीके से आप चेक करोगे ना पूरे के पूरे, जो आपके पास you know link list है स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, उस पूरे को विदाउट टू लूप्स, आपके पास दो लूप करने की जरूरत नहीं है, उसके बिना भी आप स्टार्टिंग से एंड तक सबको रिवर्स कर देंगे। तो इसको कट करके आप यहाँ पर रिवर्स लेकर सकते हो, इसको करके यहाँ से रिवर्स कर सकते हो, यहाँ से इसको कर, कर सकते हो, राइट। और जब इस पोजीशन पर आएंगे, ठीक है, तो ये प्रेजेंट कर रहा होगा प्रीवियस पे, ये शो कर रहा होगा यहाँ पर करंट पे, राइट। और उसके बाद जो नेक्स्ट आएगी वो आपके पास नेक्स्ट है ना, और नेक्स्ट जो है वो यहाँ पर हो जाएगा नल, वो यहाँ से नल हो जाएगा, राइट। तो यानी कि इसकी वैल्यू को हम रिवर्स करा और जैसे ही ये रिवर्स हुआ, ठीक है, तो हमें पता है कि नेक्स्ट जो नल आ रहा है, तो हमें सिंपल, अब सिंपल ये है कि जो हेड है, हेड की वैल्यू को हमें यहाँ पर स्टोर करेंगे, राइट। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इस तरह के कई बार क्वेश्चंस पहले आ चुके हैं, ये पहली बार नहीं आ रहा है क्वेश्चन, ये काफ़ी बार ये आ चुका है। तो इसको करने के लिए जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है बहुत ईजी है, ठीक है, क्योंकि ये जो है यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ you know एक ही लूप की ज़रूरत है, आपको दो लूप करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, राइट। तो इसी वजह से यहाँ से पूछा गया है what is the best algorithm for the problem, तो कितना होगा यहाँ पर थीटा ऑफ एन, तो ए जो है वो यहाँ पर सही होगा, राइट। जो सेकंड है एन लॉग एन, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट जो है best algorithm which is theta of n square, ये भी ज़रूरत नहीं है, हमें दो लूप की ज़रूरत है ही नहीं। और थर्ड जो है वो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ वन है, तो ऑब्वियसली वो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपके पास टोटल एन, एन आपके पास you know, अगर आपके पास एन नोड्स हैं तो आपको एटलीस्ट स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सबको विजिट करना ही करना होगा, है ना। तो इस वजह से इसका जो करेक्ट आंसर होगा ए, ए बिल्कुल सही आंसर है। तो I hope you आपको समझ आया होगा, ओके। So now let us solve the next one, right? So, uh, this is the question, right? So they're asking which of the following, uh, facilities, uh, transfer of bulk data from hard disk to the main memory, which is the highest throughput, right? अब ये जो क्वेश्चन है, अगेन अगर आपको पहले कॉन्सेप्ट पता होगा, अगर आपको पता होगा कि डीएमए क्या होता है, इंटरप्ट क्या होते हैं, पॉलिंग क्या होती है, प्रोग्रामिंग क्या होती है, तो आपको डायरेक्टली पता होगा कि अगर आपने पढ़ा है तो आपको डायरेक्टली पता होगा कि A should be the correct answer. क्योंकि जब मैं डीएमए की बात करता हूँ तो जब आप बल्क आप डेटा को, अ, you know, अ, ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो उसके लिए it is from DMA, तो DMA should be the correct answer, okay. Now let us do the next option, right? Again next question जो है ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि आप करोगे तो बहुत चीज़ें आपको समझ में आएगा, राइट। अगेन ये जो क्वेश्चन है ईजी है, राइट, ये हार्ड नहीं है, ईजी है, ठीक है, आप इसको इजीली सॉल्व कर पाओगे। So they are asking let R one, R one and R two be two registers. आपके पास दो रजिस्टर्स है, आर वन भी एक रजिस्टर है और are to भी एक रजिस्टर है।
ठीक है। और जो रजिस्टर है वो 4 बिट रजिस्टर है, 4 bit, okay. Now they are asking that store the numbers in two's complement form, तो हमें टूज कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में दिया है। Now for the operation R1 plus R2 which the following values of R1 and R2 gives an arithmetic overflow. तो यहाँ पर कौन से ऑप्शन पे हमारे पास अर्थमेटिक ओवरफ्लो हो सकता है? तो करने के लिए सबसे अच्छा तरीका ये है, राइट, because fast है, राइट, फास्टेस्ट तरीका है। आपको पता होना चाहिए कि आपके पास 4 बिट है तो उसके अंदर नंबर्स क्या-क्या हो सकती है, कैसे, मेरे कहने का मतलब क्या है, let me try to से। तो let us suppose कि हमारे पास यू नो 4 बिट, हम 4 बिट की बात करते हैं, ठीक है। तो 4 बिट है और हमें ऑलरेडी मेंशन किया गया है वो टूज कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में है, टूज कॉम्प्लीमेंट, राइट। तो अगर मैं टूज कॉम्प्लीमेंट की बात करता है तो यानी कि उसकी जो सबसे बड़ी वैल्यू होती है that is 7, और जो सबसे छोटी वैल्यू होती है विच इज़ माइनस एट। तो ये आपको पहले पता होना चाहिए। अगर नहीं है तो मैं इन सभी को मेंशन कर देता हूँ जिससे आप इसको सॉल्व कर पाएंगे, राइट। तो अगर आपके पास 4 बिट है तो उसकी वैल्यूज कौन-कौन सी हो सकती है, which is 0 0 0 0, right. All of this मैं सभी को यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ जिससे आपको सॉल्व करना थोड़ा ईजी बन जाएगा, राइट। तो you can check all of these things, 0 1 0 0, 0 1 0 1, this is 0 1 1 0 and this is 1 0 1 1 1, right. क्योंकि ये जो सभी नंबर्स है, राइट, ये पॉजिटिव है, राइट, पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है यानी कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है 0 को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है 1 को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है 2 को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है 3 को, ये है 4, ये है 5, ये है 6 और ये है 7, करेक्ट। उसी तरीके से जब हम नेगेटिव को लेकर जाऊंगा तो नेगेटिव यहाँ पर क्या होगा, which is you know, uh, 1 0 0 0, okay, again 1 0 0 1, which is zero, sorry, 1 1 1 0, okay, next again 1 0 1 1, 1 1 0 0, 1 1 0 1, 1 1 1 0 as well as 1 1 1 1, ठीक है। अब जब हम टूज कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं तो इनकी जो वैल्यूज है वो थोड़ी सी अलग रहेगी, राइट, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है which is going to be minus eight, this is minus seven, this is minus six, this is you know minus five, this is minus four, this is minus three, this is minus two and this is going to be minus one. तो ये आपको पहले से ये पता होना चाहिए, अगर ऐसा करोगे तो आपको सॉल्व करना इजी बन जाएगा। अब जैसे कि पहला ऑप्शन है, राइट, ये जो नंबर यहाँ पर गिवन है 1011, राइट, इसको आप चेक करो तो you can understand कि वो यहाँ पर है, that means it is representing minus five, और ये जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है which is equal to minus two, right, यानी कि माइनस फाइव माइनस टू जो है माइनस सेवन है, और जो माइनस सेवन है वो इस, इस रीट में है, मतलब इस पूरी वैल्यू के अंदर है, क्योंकि उसकी जो सबसे मिनिमम वैल्यू हो सकती है माइनस एट और minus seven is fine, that's not a big problem, कोई प्रॉब्लम वहाँ पर नहीं है।
उसी तरीके से जब मैं सेक्स्ट ऑप्शन को दूंगा तो जब हमारे पास 110 है, राइट, 1100, तो ये जो ऑप्शन है ये रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस फोर को, और ये जो है ये यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है 1010, right, which is representing minus six, यानी कि माइनस फोर माइनस सिक्स जो इसकी वैल्यू बनेगी विच इज माइनस टेन, और जो माइनस टेन है हम उसको यूज़ नहीं कर सकते बिकॉज यहाँ पर आपको ओवरफ्लो होगा, ओवरफ्लो, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन किया गया है कि इसकी जो लिमिट जो है इसकी माइनस एट तक है, बट यहाँ पर माइनस टेन यहाँ पर नहीं आ सकता। So that is why this is not a correct answer, right, right, I mean ये सही है, राइट, ये सही है, ये नहीं है। अब अगर मैं सी को चेक करता हूँ तो सी में क्या है, जब मैं यहाँ पर 0 0 1 1 की बात करता हूँ, right, 0 0 1 1, right, this is 0 0 1 1 which is representing 3, और ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है 0 1 0 0 ये रिप्रेजेंट कर रहा है 4 को, यानी कि 3 प्लस 4 को करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी फाइन और सेवन, सॉरी सेवन, और 7 जो है वो इसी लिमिट में है तो नो प्रॉब्लम, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है, राइट। तो यू कैन क्लियरली सी कि वो जो उसकी लिमिट है उस लिमिट में है तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। उसी तरीके से जब लास्ट ऑप्शन को आप चेक करोगे, राइट, डी को आप चेक करोगे तो यहाँ पर इसकी वैल्यू है 1001, राइट। तो आप चेक करो, जस्ट चेक these values. तो जब मैं इसको चेक करूंगा 1001, दिस इज, uh, 1001 यहाँ पर है, right, this is representing minus seven, okay, and ये जो वैल्यू है ये रिप्रेजेंट कर रहा है विच इज माइनस वन, तो इसको जो वैल्यू होगी विच इज माइनस एट, और minus one minus eight is hundredly fine, it's not a problem, right. So that is why what they are asking is कहाँ पर ओवरफ्लो हो सकता है, तो दैट इज बी। बी के केस में यहाँ पर, uh, अर्थमेटिक, अर्थमेटिक ओवरफ्लो यहाँ पर होगा, okay, so that is why B is the correct answer, right. I hope you understand this. Now let us see the next question. अब ये जो क्वेश्चन है यहाँ पर ये थ्रेड्स के बारे में पूछा गया है, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर you know they are talking about semaphore. तो सेमाफोर का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, अगर आपने पढ़ा है तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, okay. Now they are asking कि हमारे पास इसके अंदर which of the initialization of the semaphores would print, you know B C A B C A B C A, यानी कि B C A again B C A again B C A, right. हमें कौन सा जो सीक्वेंस है जो यहाँ पर प्रिंट होगा, ठीक है। अगर ऐसा करते हैं तो अगर पहले ऑप्शंस को देखते हैं, लेट ऑप्शन नंबर 1, ठीक है, यानी कि अगर यहाँ पर पहली वैल्यू अगर एस वन है, एस वन कहाँ पर है हमारे पास, ये एस वन है, यानी कि इस केस में सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देंगे 1, राइट, इसके अंदर वेट के अंदर हमने इसकी वैल्यू को दिया, राइट। फिर एस टू जो है, एस टू यहाँ पर आएगा इस केस में, यहाँ पर इसकी वैल्यू हमने 1 दे दिया और ये यहाँ पर दिया which is going to be 1, यानी कि तीनों को हमने वैल्यू 1 दे दिया, तो 1 दे दिया तो रैंडमली कुछ भी आ सकता है, right. So that is why this is not a correct answer, ये नहीं हो सकता, राइट, वो करेक्ट नहीं होगा।
उसी तरीके से you will understand, right, थोड़ी देर में समझ आएगा, क्योंकि अगर मैं इसकी वैल्यू को जीरो होता ना, मैं फिर से बताता हूँ, अगर इसका जीरो होगा तो यानी कि हम वेट करेंगे, राइट। अगर वन होगा तो यानी कि एंटर कर सकते हैं, राइट। अगर जीरो होगा तो हम एंटर नहीं कर सकते, right. In the same way जब मैं सेकंड ऑप्शन पे बात करूंगा तो यहाँ पर भी आप चेक कर रहे हो दोनों जगह पर वन वन है, तो बिकॉज यहाँ पर एस वन में भी वन है और एस टू में भी वन है, तो obviously this is not a fine, ये सही नहीं होगा इस पूरे केस में, क्योंकि हमें इस स्पेसिफिकली बी सी ए हमें ये स्पेसिफिक चाहिए, पहले बी होना चाहिए, फिर सी होना चाहिए, फिर ए होना चाहिए, ओके। अब उसी तरीके से इफ हम चेकिंग अबाउट सी, सी की बात करते हैं, ठीक है, तो let me clear all of this things, कुछ चीज़ें यहाँ पर इरेज करता हूँ, ओके। नाउ अगर थर्ड की बात करूँगा तो यहाँ पर हम इधर पास, पास करेंगे वन, यहाँ पर इसके अंदर वन होगा यानी सिग्नल होगा, right. In the same way जब यहाँ पर एस टू के अंदर जीरो होगा तो जीरो यहाँ पर आएगा और यहाँ पर आएगा आपके पास zero, right. So that means सबसे पहले हम इसके अंदर ही एंटर कर पाएंगे। सबसे पहले हम जब एंटर करेंगे, राइट, तो हम इसकी वैल्यू को जीरो कर देंगे उसके बाद, और हम इसको एंटर कर सकते हैं, यानी कि सबसे पहले बी हो जाएगा। और जैसे ही हम यहाँ से बाहर होंगे, यानी कि जब सिग्नल जब हम लोग करेंगे, राइट, जब सिग्नल यहाँ पर करेंगे एस थ्री की वैल्यू को, तो हम यहाँ से जाएंगे इसके बाद, राइट, सबसे पहला इसके पास जाएंगे, फिर हम यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाएगी वन, यानी कि अब वेट की जैसे हम एंटर एंटर कर सकते हैं, तो यानी कि अब यहाँ से प्रिंट होगा सी, यहाँ से हम सी को प्रिंट करेगा। उसके बाद जैसे ही, बिकॉज इसके अंदर एंटर हुआ था तो इसके अंदर जीरो हमने किया था, राइट, और जैसे ही हमारे पास एस टू होगा, एस टू होगा तो यानी कि अब हम जहाँ पर भी एस टू होगा हम उसकी वैल्यू कर देंगे वन, ओके। यानी कि उसके बाद जब यहाँ से एंटर होगा, राइट, जैसे हम वेट को हम एग्जीक्यूट करेंगे तो उसकी वैल्यू दोबारा की जीरो, और अगेन यहाँ से हमने ए को प्रिंट किया, ठीक है, और ए को प्रिंट किया और दोबारा से हम इस प्रोसेस पर, हम दोबारा से इस प्रोसेस पे हम लोग आएंगे, राइट। तो यानी कि हम इस ऑर्डर को यहाँ पर करेंगे, यानी कि ये जो है ये यहाँ पर मैच होगा। तो कहने का मतलब क्या है, What do you mean to say by this is, सबसे पहले हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। अगर मैं इसको देखता हूँ तो सबसे पहले इसको एग्जीक्यूट करेंगे, उसके बाद हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे, फिर हम इसको करेंगे, यानी कि पहले यहाँ पर जाएगा, यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ जाएगा और फिर दोबारा यहाँ से यहाँ पर जाएगा। तो इस तरीके से पूरी प्रोसेस जो है हमारी चलेगी। सो दैट इज वाई जो इसका करेक्ट आंसर है वो यहाँ पर सी होगा, राइट। तो आई होप यू अंडरस्टैंड, आपको ये समझ में आया होगा, ओके।